चलिए, लास्ट सेशन में हम लोगों ने बाइंडिंग के बारे में ही समझा कि बाइंडिंग होती क्या है। अब इस पर्टिकुलर सेशन में मैं आपको यही सेम बाइंडिंग का प्रोग्राम डायनेमिक लोडिंग करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है ना। डायनेमिकली क्लास को लोड करके और डायनेमिकली हम ऑब्जेक्ट बना के आपको इसी पर्टिकुलर प्रोग्राम को दिखाते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये पूरी लाइन यहाँ से कमेंट कर देंगे, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, ट्राई और कैच के अंदर, ट्राई कैच के अंदर हम डायनेमिकली क्लास को लोड करेंगे और उसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो डायनेमिकली क्लास को लोड करने के लिए क्या तरीका होता है भाई, क्लास नाम की क्लास और क्लास क्लास का स्टैटिक मेथड फॉर नेम, और इसमें लिख देता हूँ ARGS ARGS और यहाँ से लिख देते हैं 0।
हाँ।
तो यहाँ पे जिस क्लास को हमें रन टाइम पे लोड करना है उसका नाम हम 0 पोजीशन से रन टाइम पे बताएंगे, ठीक है। और जो क्लास रन टाइम पे लोड हो जाएगी उस लोडेड क्लास की क्लास क्लास का ऑब्जेक्ट बन जाएगा और उस पर डॉट करके हम न्यू इंस्टेंस चला के उसका ऑब्जेक्ट बना लेंगे। ऑब्जेक्ट किसी का भी बने, है ना, चाइल्ड का बने, पेरेंट का बने, ए का बने, बी का बने, हम इसको अपकास्ट कर लेंगे पेरेंट टाइप में। इसको पेरेंट टाइप में हम अपकास्ट करेंगे। इसका फ़ायदा ये मिलेगा कि हम अब जब इस पर कोई चीज़ कॉल करेंगे, है ना, तो वो सारा रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म वाला जो जितनी कहानी ना वो सब यहाँ पे अचीव हो पाएगा, ठीक है। यहाँ पे स्टैटिक बाइंडिंग, डायनेमिक बाइंडिंग जो भी आप कर रहे हैं वो सब अचीव हो पाएगा। अब आप इस कोड को देखिए, ये जो दो लाइन के कोड है ना, ये लाखों करोड़ों रुपए का चीज़ है। ये बस एक मिनट में ख़त्म करने वाला चीज़ नहीं है। और इसे बहुत ध्यान से समझिए, इस कोड का मतलब है कि आप कोई भी क्लास हमें रन टाइम पे दो, मैं उसको लोड करूंगा, उसको ऑब्जेक्ट बना दूंगा और उसको पेरेंट टाइप में टाइप कास्ट करके रख लूंगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि आप केवल उन्हीं क्लासेस के ऑब्जेक्ट्स रन टाइम पे लोड करा सकते हैं जो पेरेंट का चाइल्ड हो, पेरेंट क्लास का चाइल्ड हो, उसको इनहेरिट करता हो। अगर इनहेरिट नहीं करेगा तो काम तो हो ही नहीं पाएगा। तो उसको इनहेरिट करने वाली क्लास होनी जरूरी है, ठीक है। अच्छा, अब उस पर्टिकुलर लोडेड क्लास को ऑब्जेक्ट बना के पेरेंट टाइप में टाइप कास्ट करके रख लिया जाता है। तो ये ऐसा कोड आपको बहुत जगह मिलेगा। तो अब हम इस एप्लीकेशन को चलाते हैं, रन एज रन कॉन्फ़िगरेशन करेंगे और यहाँ से हम VM argument पास करेंगे, आर्गुमेंट पास करेंगे VM।
यही करते थे ना वेरिएबल लेंथ आर्गुमेंट पास कराने के लिए। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे नाम देंगे। अब जैसे हमारी क्लास का नाम है डराइव्ड है ना, तो पहले हम पेरेंट को पास करेंगे, PARENT। अब क्या होगा, ये हमने पेरेंट नाम यहाँ से पास कर दिया, पेरेंट नहीं पैकेज के साथ पास करना होगा, ये चीज़ यहाँ पे ध्यान देंगे हम। पैकेज का नाम शायद इनहेरिटेंस था, तो INHERITANCE inheritance dot parent, और इसको हम अप्लाई करके जैसे रन करेंगे तो ये क्लास नहीं मिला, ये पैकेज हमने गलत कर दिया होगा। एक बार दोबारा रन एज रन कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे और यहाँ से आर्गुमेंट हम देखेंगे, हमने इनहेरिटेंस डॉट पेरेंट सही लिखा है, बट ये मुझे लग रहा है ये आर्गुमेंट यहाँ का नहीं होके, ये वीएम आर्गुमेंट ना होके प्रोग्राम आर्गुमेंट होता है। यहाँ से इसे कट कर देते हैं, ठीक है, अप्लाई करके रन करते हैं। तो आप क्या देख रहे हैं यहाँ से, कौन सी क्लास रन टाइम पे लोड हुई, पेरेंट। किसका ऑब्जेक्ट बना, पेरेंट का। डेटा किसका कॉल हुआ, पेरेंट का। सारा चीज सब कुछ किसका चला, पेरेंट का, क्योंकि ऑब्जेक्ट भी पेरेंट का, रेफरेंस भी पेरेंट का, ऑब्जेक्ट भी पेरेंट का और रेफरेंस भी पेरेंट का, तो सारा डेटा किसका कॉल होगा, पेरेंट का। बताओ।
सर एक बात सर। सर इनहेरिटेंस में सर सिर्फ चाइल्ड क्लास का ही ऑब्जेक्ट बना सकते हैं ना सर?
इनहेरिटेंस में सिर्फ चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बना सकते हैं, ये कौन कह रहा है? चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बनाओ, पेरेंट का ऑब्जेक्ट बनाओ, किसी का ऑब्जेक्ट बनाओ, ऑब्जेक्ट तो किसी का भी बना सकते हैं, ये कब मैंने पढ़ा दिया?
नहीं सर, एक ऑब्जेक्ट बना में सेक्शन बना रहता है ना सर, पेरेंट का सेक्शन बना रहता है और उसका पेरेंट का सेक्शन बना रहता है, उसका डाटा रहता है।
हाँ क्या?
मतलब सर एक ऑब्जेक्ट बनाकर उसी ऑब्जेक्ट के अंदर में सेक्शन बना रहता है हर एक पेरेंट क्लास का, और आप कास्टिंग करके उसके डाटा को हम लोग फेच करते हैं ना।
वो भाई अलग चीज है। अगर मैं ऐसा भी कर रहा हूँ, यहाँ पे कोई दिक्कत है पहले ये मुझे बताओ। यहाँ पे ये समझ में आ गया पूरा, एकदम बढ़िया समझ में आ रहा है?
नहीं सर। सर यहाँ पर हाँ पेरेंट क्लास का ऑब्जेक्ट बन गया ऑटोमेटिक।
ऑटोमेटिक कैसे लूट पड़ी है, बन गया। हम रन टाइम पे आर्गुमेंट हमने भेजा है तो वो क्लास लोड हुई है और उस पर न्यू इंस्टेंस से ऑब्जेक्ट बन गया और उसी का रेफरेंस वेरिएबल हो गया, उस पर सारा काम चल गया।
हाँ।
अब अगर मैं इसी प्रोग्राम को दोबारा रन करता हूँ, रन कॉन्फ़िगरेशन करता हूँ, और यहाँ से अब मैं पेरेंट न लिख के यहाँ पे लिख देता हूँ डराइव्ड, RIVIED है ना, डिराइव्ड, यही हमने दिया था क्लास का नाम। अब अप्लाई करके रन करते हैं तो अब क्या हुआ, ऑब्जेक्ट बना किसका, डिराइव्ड क्लास का, और रेफरेंस वेरिएबल है किसका, पेरेंट का। तो अब सारा चीज किसका कॉल होगा, पेरेंट का, लेकिन केवल एक ही चीज किसका कॉल होगा, चाइल्ड का, और वो है आपका शो, यानी कि नॉन स्टैटिक मेथड। ये बाकी सब पेरेंट का ही चला अगेन। तो वही सेम चीज हमने यहाँ पे भी किया है, but class dot for name से कर दिया और न्यू इंस्टेंस से कर दिया। यही कह रहे थे तुम।
हाँ सर।
तो ये भी हो सकता है। बताओ और बताओ।
सर इनहेरिटेंस में सर कितना ऑब्जेक्ट बना सकते हैं? एक ही ऑब्जेक्ट की मतलब सर मोर देन वन ऑब्जेक्ट बना सकते हैं? सिर्फ चाइल्ड का ही बनता है ऑब्जेक्ट की, मतलब पेरेंट का भी बनता है? यहाँ तो पेरेंट का भी बन रहा है, चाइल्ड का भी बन रहा है।
तुम उस बात को लेके कंफ्यूज हो कि जो मैंने पढ़ाया था इनहेरिटेंस के केस में जब हम चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो पेरेंट का ऑब्जेक्ट बनता है या नहीं बनता है, वो वाली बात अलग थी, वो कंडीशन अलग था। वो कंडीशन ऐसा था कि जब हम चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो क्या पेरेंट का भी ऑब्जेक्ट बन जाता है, ये क्वेश्चन था। तो वहां आंसर था नहीं, चाइल्ड का ही ऑब्जेक्ट होता है, चाइल्ड के ऑब्जेक्ट के अंदर ही पेरेंट के सारे डेटा को मेमोरी मिल जाती है। यहाँ पे बात यह है, अब उसी में अगर हम एक चीज़ जोड़ लें, क्या हम चाइल्ड का ऑब्जेक्ट अलग से और पेरेंट का ऑब्जेक्ट अलग से बना सकते हैं? तो हाँ बिल्कुल बना सकते हैं, बनाओ ना यार, किसी ने रोक रखा है। वहाँ अपने आप की बात थी कि चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बना रहे हैं तो क्या पेरेंट का भी ऑब्जेक्ट बन जा रहा है अपने आप? नहीं, ऐसा नहीं होता है। वो अलग सिचुएशन पढ़ाया था, वो अलग सिनेरियो पढ़ाया था, ये अलग चीज़ है। अब आई बात समझ में?
हाँ सर।
वो अलग चीज़ था जो तुम वो वाली बात कर रहे थे। तो यहाँ पे इनहेरिटेंस के अंदर मतलब ऐसे स्टैटिक बाइंडिंग, डायनामिक बाइंडिंग का प्रोग्राम आपने देखा, साथ ही साथ आपने क्लास डॉट फॉर नेम और न्यू इंस्टेंस से रन टाइम पे ऑब्जेक्ट बना के रन टाइम पे किसी क्लास को लोड करके उसे चलाना भी सीख लिया आपने, ठीक है। अब अगली बात आ जाती है भाई कि सर वो कहानी कैसे समझ में आए कि किस चीज़ की स्टैटिक बाइंडिंग होती है, किस चीज़ की डायनामिक बाइंडिंग होती है, ये चीज़ हम कैसे देख सकते हैं, है ना। तो ऐसा देखने के लिए मैं आपको इस चीज़ को नोटपैड से दिखाता हूँ फिर। तो इसके लिए मैं नोटपैड ओपन करूँगा और नोटपैड में एक क्लास बनाता हूँ, ठीक है। और वही सेम प्रोग्राम आप यहाँ पे भी बना सकते हो, लेकिन थोड़ा सा मैं यहाँ पे अलग प्रोग्राम बनाऊंगा। एक बेस नाम की यहाँ पे क्लास बना लेता हूँ, ठीक है। और फिर एक मैंने चाइल्ड नाम की क्लास बना ली। चाइल्ड जो है एक्सटेंड्स कर रहा है बेस को, ठीक है। सेम कहानी है यहाँ पे। अब मान लीजिए, और यहाँ से एक और क्लास ले लेते हैं, एक क्लास और बना लेते हैं टेस्ट नाम या बाइंडिंग टेस्ट नाम से, बाइंडिंग टेस्ट नाम से क्लास ले लेते हैं, ठीक। तो तीन क्लासेस हमारे पास हो गई। तो यहाँ पे मैं क्या बताने जा रहा हूँ आपको कि भाई किस चीज़ की स्टैटिक बाइंडिंग होती है, किस चीज़ की डायनेमिक बाइंडिंग होती है, आखिर इंटरनली क्या कोड लिखा जाता है, क्या इंस्ट्रक्शन जनरेट होता है।